असलाम अलेकुम वीवर्ज वेलकम टो माई चैनल सबस्टाइल वीवर्ज आप सब कैसे हैं आज की वीडियो में मैं आपको नर्सिंग कोड बनाना सखाऊंगी वीवर्ज इसका कोड का लर नेक डिजाइन हम बनाएंगे और पॉकिट्स भी हम लगाएंगे सारी मैं कटिंग भ आ रहे हैं तो आप उसे साबसे इसकी मियरमेट बढ़ाया कम कर लीजिएगा और इसकी लंबाई मैंने 24 सिंग तक कटिंग की है मैंने 21 सिंग तक इसे तियार करना है लैंथ में आप लैंथ अपने असाब से जितनी चाहें मर्जी ले लें लें लेकिन तीर इस तक आप जितन इसाइब लाम 15 सिंग तक मैंने कटिंग किया था और बैक साइब 20 में मैंने 24 सिंग का है ओडार करके मैं 21 गाइश च्हुदा साइब जो आप को आपको जितनी त्यार मैयरमेंट चाहिए आपने उससे चार इंच तक एक्सुरा कटिंग करना है मुझे थारा इंच तक त्यार चाहिए तो मैंने 23 इंच तक कटिंग किया 4-5 इंच तक अपने अक्स्ट्रा कटिंग करना है उसके बाद मैं 7.5 इंच पर तीरे का निशान लगा रही हूँ साड़े साथ इंच इस तरफ निशान लगा रही हूँ आर्म हॉल के लिए यहां से सीधी लाइन लगा लेंगे और एक नौक से हम इसकी एक इंच पर यहां से आर्म हॉल के गुलाई कर लेंगे और यह देखे जितना हमारा खुला था मैंने उतना ही उपर वाल साइट से रखा है बस एक इंच तक कमर से कम रखा है और यहां से हम आर्म होल के शेप दे लेंगे गुलाई में और हाफ इंच तक हम तीरे वाली साइट से तीर्चा कटिंग करेंगे यह जैसे हमने निशान लगाए हैं वैसे हम इसकी कटिंग कर लेंगे अब हमने सेंटर से यह देखें बैक साइट से हमने साड़े 4 इंच पर का पैनल रख रही है तो साड़े 4 इंच पर हम इस तरह निशान लगाएंगे और यहां से हम साड़े साथ इन तक रखेंगे जितना मारा तीर है यहां तक का रहा है तो अब यहां तक हमने इसकी गुलाई करनी हमने इसकी कलिये इस तरह यहां से बनानी है और यह देखे नीचे से हमने बिल्कुल सीधी हमने गुलाई करनी है और यहां से हमने इस तरह इस तरह इस तरह शेप देने के लिए हलकी सी हमने गुलाई कर लेनी है ज्यादा डीप नहीं हमने करना यह बला बस हमने थोड़ी सी हलकी सी गुलाई करके बाकी हमने सीधी इसकी कटिंग कर लेनी है और यह देखें इस तरह यह हमारा पैनल और इशी के साथ आपने सेम रहनी है उसके बाद हमने इससे साथ अटैच कर लेना है अब इसके बाद विवर्ज इसकी बैक साइड को और इसकी कलियों को मैं सायड पर कर देती ऀम हम इसकी फ्रेंट साइड का गला भी कटिंग कर लेते हैं तो यह इसकी लगा लेते हैं उसके बाद यहां साड़े साथ इंच से हमने आगे की तरफ हमने साड़े तीन इंच पर मैं निशान लगा रही हूं और डीप जो है गला वो मैं दो इंच तक रख रही हूं यहां से हमने इस तरह से गुलाई कर लेनी है और अब हमने इसी गुलाई में इसकी कटिंग कर लेनी है कटिंग करने के बाद यहां से विवर्ज हमने दो दो इंच पर लंबाई में दासी इंच के तक निशान लगा लेनी है यह देखें लंबाई में हमने दासी इंच तक निशान लगाने है अब इसके बाद हमने इसकी विवर्ज यहां से यह मुझे से गल्ती से कटिंग हो गया था लेकिन मैंने इसको वीडियो से स्किप नहीं किया ताकि आप लोगों को भी अंदाजा हो जाए अगर हमें इसे तरह गलती से कोई mistake हो जाए कोई इस तरह कटिंग हो जाए तो हम उसे किस तरह से सई कर सकते हैं ये आपने दूसरी वाली साइड से end से तीर्चा इसे कटिंग करना है यहां से आपने कटिंग नहीं करना हूँ और यहां सेंटर से मैं कटिंग कर लेती हूं आपको स्टिचिंग में बताऊंगी कि हमने इसे किस तरह से सेट करना हैं कवर करना है अब हम इसके स्लीव कटिंग कर लेते हैं और स्लीव यह बड़े बर्लक मेरे बाद कप्डा था और शो PUBG जो एव मैंने साथे आठीज तक फाब्री को फॉलड कर रखा डबल फाब्री कामने फॉलड किया है और स्लीव की जो लंबाई है वह मैंने 23 उन तक कटिंग कियां स्लीव के हमने 20 उन तक ت्यार करना हैं तो इसको भी मैंने लंबाई में तीनीज तक एक्स्ट्रा कटिंग किया है. और यह देखे इस तरफ से हमने आर्म होल की शेप दे लेनी है तीनीज तक डीप रख कर और फ्रन्ट साइज से मैं छेज तक स्लीप को कटिंग कर रही हूँ. तो इससरा हमारी कटिंग कॉंप्लीट है. अब हम इसकी स्टिचिंग की तरफ चलते हैं. То इस स्टिचिंग के लिए सब से पहले मैंने यह पीस कटिंग किया है. इसकी लंबाई मैंने यह देखे ग्याराइज तक रखी है. 10 इंग तक हमने फ्रांट साइट से जो हमने कटिंग किया था गले को और चुडाई मैंने इसकी साड़े छेंज तक ली है मैं आपको मेयरमेंट बताती हूँ कि आपने किस तरह से इसकी ये पीस कटिंग करने है यहां से आपने यह देखें यहां से जाने मारी गुलाई हो रही है एंट तक आपने मेयरमेंट करनी है यह साड़े छेंज तक है और इस तरफ से डीब जो है वो हमने दस तक रखा था मैंने वो ग्यारा इंज तक कटिंग किया क्योंकि स्लाई में भी कपड़ा आना है और यह वाला फैबरीक आपने डबल लेना है जो हमने लैदा से कटिंग किया है वीवर्ज सब से पहले मैं आपको इसको बताती हो आपने किस तरह से कवर करना है एक हिंच तक आपने फैबरिक लेना है उसको आपने नीचे रखनी है नीचे रखने के बाद यहाँ पर आपने एक पैर की स्लाई लगा लेनी अब इवर्ज आपने किनारे की स्लाई लगानी अगर आप किनारे की स्लाई लगाएंगे तो वो स्लाई आपकी निकल जाएगी अगर कभी भी आपका इस तरह से गलती से कटिंग हो जाए तो आप इस तरह से उसे सेट कर सकती है पीज को और यह देखें बिल्कुल अच्छे से टैच हो गया अब यह एक्स्ट्रा कपड़ा जो वो कटिंग कर लेते हैं और यहां से भी हमने हाफ़िन तक फैबरिक को फोल्ड कर लेना है यह हमने फोल्ड कर लिया है अब इसके बाद जो हमने यह तिर्शा पीस कटिंग किया था इसको हम नीचे रखते हैं एक तरफ से मैंने इसे तिर्शा कटिंग किया और एक तरफ से सीधा कटिंग किया जिस तरफ से हमने सीधा रखना है उस साइट से आपने ये देखें अपने जो फ्रंट साइट है उसको इसके उपर रखकर आपने ऐसे ही सारी शेप दे लेनी है ता करेंगे तो इसके लिए सबसे पहले हम एक तरफ से जिस साइट से हमने इसे तीर्चा रखा था उस साइट से हम हाफ इन तक फैबरिक फोल्ड कर लेते हैं और उसके उपर हम सिलाई लगा लेते हैं ताकि इस तरफ से हमारे दागे बगारा नाल निकले हैं और गुम स्ठीचिंग हो जाए इसकी अब यह देखे हमने इसे सीधी वाली साइट पर इस पीस को उल्टा करके रखना है यहाँ पर हमने यह सारी सिलाई लगा लेनी है तो यह पीस उल्टी वाली साइट पर हमारा पलट जाएगा और यह गुम स्ठीचिंग हो जाएगा यहाँ से हमने एक इंच तक कपड़ा स्लाई में लेना है इस तरफ और इसके बाद यह चोटी वाली साइट पर इस तरफ भी हमने स्लाई लगा लेनी है इसके बाद एक इंच तक हमने फैबरिक छोड़कर बाकी सारा फैबरिक कटिंग कर लेना है और उसके बाद इस फैबर बढ़ा हुआ है। जबंधाने के लिखे वाइश सीधी है और ये उल्टी वाली साइड है उल्टी सावाली साइड से भी आप देख लें मैंने अच्छी तरह से इसे प्रेस कर लिया है दूसरी साइड को भी से मैसे ही आपने रेडी कर लेना है और इसे भी प्रेस कर लेना है धूना तरफ प्रेस करने के बाद अब हम इसके साथ कलियों का टैच करेंगे जो हमने कटिंग की थी तो यह देखें, यहां से हमने जिस दरह से इसकी गुलाई है वैसे हमने इसके साथ इसे रखकर स्टिच करना है यह सिदी वाली साइड पर हमने सीधी साइड हमने रखनी है पैनल की और इसके उपर हमने कली को उल्टा करके रखना है और इस तरह गुलाई में हमने एक इंच तक कपड़ा स्लाई में लेना है और गुलाई में हमने स्टीचिंग कर लेनी है अब इसके बाद जिस कपड़े के उपर हमने सलाई लगाई उस कपड़े को हमने पैनल की तरफ कर देना है और सलाई भी हमने पैनल के कपड़े के उपर लगानी है कली के कपड़े के उपर नहीं हमने लगानी ये देखे जारा कपड़ा हम पैनल की तरफ कर देंगे जिसके उपर हमने सलाई लगाई थी और यहाँ पर हम किनारे की सलाई लगा लेंगे उसके बाद हम इसके साथ एक पैर की और सलाई लगा लेंगे यह सलाई हमने अची तरह से अटैच कर लिया है यह एक तरफ मैंने कली लगा लिया सेम ऐसे ही आपने दूसरी साइड पर भी कली लगा लेनी है और बैक साइड की भी कली है आपने बिल्कुल ऐसे ही अटैच कर लेनी है सारी कलियां लगाने के बाद अब हमने जिफ जिर्फ अपनी फ्रंट वाली साइड लेनी है और उसको हमने इस तरह इसकी जो उल्टी वाली साइड है वो हमने अंदर की तरफ कर लेनी है और फ्रंट की जो सीधी वाली साइड है वो हमने बाहर की तरफ रखनी है और इसको हमने सारा इस तरह बराबर कर लेना है आपने उपर वाली साइट से सारा बराबर करना है एक्स्ट्रा कपड़ा होगा तो आप नीचे की तरफ निकाल ली दियेगा वो आप बाद में कटिंग कर ली जियेगा यहां से हमने तीरे से हमने यह 15 इंच तक मेयरमेंट करनी है और साइट से हमने यह सवा 2 इंच तक सवा 2 इंच पर यहां पर हम निशान लगाएंगे और लंबाई में हम 15 इंच पर निशान लगाएंगे यहां से भी 15 इंश तक सारी हमने यह निशान लगा लेने हैं, अब हम इसकी कटिंग कर लेते हैं, तो सेंटर से हमने दोनों पीस को इस तरह डबल करना है, यहां पर कट लगाना है, और इस तरफ भी हमने कटिंग कर लेनी है, और इस तरफ भी हमने सारी कटिंग कर लेनी है, य के यह मैंने फैबरिक लिया और इसकी जो जो लंबाई और चुडाई हो झाल जाई शैंज्स तक लिया डबल डब़ कप्डह हमने लिया को GOOD इसको ले जो एक टरफ शुकwww प्रफ, हमने ऐस तरह से सिज्ट लगा लीएँ यह एक तक हमने कप्डह सिल्इम eильно के हैं एक एंसे हम थोड़ा कम रखेंगे यहां से हमने मेजर्मेंट कर लेनी यह साढ़े 4 इंश तक त्यार होगी यह देखें दोने तरफ से एक्सट्रा कप्ड़ आपको होगा वह सारा पकटिंग कर लीजिए करने के बाद इस तरफ हम किनारे की स्लाई लगा लेंगे लेकिन वीवर्ज आपने उपर से एंड तक स्लाई नहीं लगाने उपर से आपने एक इंच तक फैब्रिक छोड़ देना यहां से क्योंकि इस तरफ हमने पॉक्ट को टैज़ करना इस तरफ से अब दूसरी साइड से भी ऐसे हमने एक इंच तक छोड़कर बाकी हमने किनारे की स्लाई लगा लेनी है तो यह पॉक्ट हमारी रैडि है अब इसके बाद यह हमने लग से फैब्रिक लेना है और इसकी लंबाई हम हमने 15 तक चुड़ाई हमने 13 तक लेनी है इसको हमने डबल करना है और करने के बाद इसको हम प्रेस कर लेंगे यह देखें इसको आपने इस तरह प्रेस करना है कि यहां से हमने एक इंज तक त्यार है और साइड से 1.5 इंज तक तो यह देखे यह मारी पॉक्ट है यह शिर्ट है और यह देखे यह हमने अटेश कर लिए पटी हमने प्रैस कर लिए एक इंज तक इंज चुड़ाई रखी और लंबाई 1.5 इंज तक और हाफ आफ इन तक तिनो तरफ हमारा फेबरीक है अब इसके बाद हम इसमें इसे उल्टा करेंगे उल्टा करने के बाद ये जहीर हादक घेरे वाली साइब पैले में पत्ति पोगट को ऊटच करने है थो से पहले हम इस पट़ी को लगा लेंगे यह देखे जिस तरा से हमने लगिए कि फोलडिंग की है वैसे ही आपने इससे रख देना इसके उपर और दोनो तरफ से आपने यह देखे। एक इंच तक इस pocket को भी उपर वाली side से slide जो हमने end तक लगाई थी उसे आपने end तक नहीं लगाना खोल देना है अगर आप पहले लगा ले ने तो आप लगाते वक्त एक इंच तक कम लगाईएगा और viewers पहले हमने अपनी जो अपना coat है उसको नीचे रख है घेरे वाली side उस इस तरफ लगा लेनी है यह हमारी coat की उपर वाली side होगी और इस तरफ भी हमने आज से यह देखे उल्टी वाली side पर हमने हाफ इन तक कपड़ा लेकर स्लाई में हमने इस side पर भी इसे pocket को attach कर लेना है यह देखे आसा आसा हम स्लाई लिगाएंगे और दोनों तरफ हमने pocket को उल्टी वाली side से स्लाई लगाकर attach कर लिया है यह देखे यह उल्टी वाली side और यह सीधी वाली side है अब इसके बाद हमने इस fabric को यह देखे इस तरह fold करके रखना है और इसके side पर हमने किनारे की स्लाई लगा लेनी है इस तरफ और इस तरफ भी ऐसे ही आपने इस fabric को हमने पहले प्रेस से अच्छी तरह से बठा लिया था तो बस आपने इसे अच्छी से सेट कर लेना और किनारे की स्लाई लगा लेनी है इस तरह से आप दूसरी pocket भी लगा लेजिएगा बहुत एजी तरीके से आप इस तरह पोकिट लगा सकती है अगर आपको फिर भी इस तरह से पोकिट लगानी ना है तो आप वैसे ही पोकिट रेडी करके शर्ट के उपर भी अटैच कर सकती है यह मैंने आपको गूम लगानी इसका ही है तो अब इसके बाद हम फ्रन्ट और बैक साइट का तीरा टैच कर लेते हैं यह देखें आपने साइट से तीरे को बिल्कुल ब्राबर रखना है और जो भी आपका कपड़ा ज्यादा होगा वो आपने फ्रन्ट साइट का एक दूसरे के उपर फैब्रिक को कर देना है आपने कटिंग नहीं कुछ भी करना यहां से अब विवर्ज हमने कॉलर बनाने के लिए कपड़ा लिया तो इसकी कॉलर की जो लंबाई वो मैंने 16 तक लिया और चुड़ाई जो है फैब्रिक की वो हमने 7 तक लिया इसको हमने इस तरह डबल करना है करने के बाद विवर्ज साइट से आपने एक इंच तक इसे कटिंग करना है उस साइट से हमने 16 तक है तो इस साइट से अमने 15 तक रखने और यहां से इस तरह तिर्छी शेप में इसकी कटिंग कर लेनी है अब हमने इसकी नोग को इसी तरह से तिर्ची इसकी स्टिचिंग कर लेनी है इस तरफ से भी वीवर्द हमने हाफ इंट तक फैबरिक में स्लाइमें लेना है और उसके बाद हम इस कॉलर को पल्टा लेती है और पल्टाने के बाद हमने कैंची की नोग की मदद से अच्छे से इसकी नोग निकाल लेनी है अब हम कैंची के सेंटर में निशान लगा लेती है निशान लगाने के बाद अब हम इसे अपनी शर्ट के साथ अटैज करेंगे इस कॉलर को आपने सीधी वाली साइट अचे करने यह देखें सीधी वाली साइड पर मैंने स्कॉलर को रखा है अब यहां से अमने उपर से जो कप्रे पर एक से नील था है वहां से उस तरहां स्टार्ट कर lower को एस तरहां से अब यहां से deixar 2per को सलाई लगानी है, उससे आगे हम कट लगा लेंगे और इस तब भी यह देखें, इस तरफ भी ऐसे ही हमने कोलर अटाच कर लेना है यहां तक और इसके ऊपर जो हम फैबरिक लगाया था हमने एक्स्टर यहां तक हमने जहां तक फैबरिक आएगा, वहां तक हमने छोड़ कर बाकी हमने, वहां से end तक हमने कट लगा लेना है वह कट जो हम लगाएंगे वह हम बाद में फैबरिक को फॉल्ड करेंगे, इसलिए हम कट लगा रहने हैं, पहले ही ता कि हमें फोल्डिंग में असानी हो अब यहां से भी हम इसकी नौक को अच्छी तरह से निकाल लेंगे नौक निकालने के बाद अब विवर्द आपने इसके उपर स्लाई लगानी है ताकि यह फैबरिक हमारा सीधी वाली साइड पर ना जाए बाइर की तरफ ना निकले तो यहां पर हमने इसके हाफ पर स्लाई लगानी स्टार करनी है 5 अंच पर और किनारे की हम स्लाई लगाएंगे अब यहां से हमने एक तरफ से कॉलर के फैबरिक को छोड़ दिया था तो उस फैबरिक को हमने यह देखे इस तरह से पलटाते जाना इसके उपर half in तक कपड़ा हमने अंदर की तरफ करते जाना है और किनारे की हमने इस स्लाइल गाते जाना है इस तरफ से भी हमने इसके half तक हमने इस लाइल गा लेनी है, इस फैबरिक के तो इस तरह हमारा जो यह caught collar neck design है, वो ready है viewers the caught collar neck design के और भी ideas मैंने आपके साथ है, share की है आप मेरे चैनल को विजिट कर लिजेगा अगर आप और भी कोट कॉलर नेक डिजाइन डिफरेंट तरीका से मैंने आपको सखाया तो आपको वीडियो मेरे चैनल पर मिल जाएंगी और यहां से एल यह देखे हमने इसको इस तरह पलटा लिया तो जो हमसे कट्र मुझसे लगया था वह कट भी स 여자 गोर nog की घुम हो गया अब इसके बाद हम इसके साथ स्लीवischer टेज कर लेते उसके यह आपको इसका का फयनल लूक दिखाती हूँ यह स्लीव तो सिलीव की जो फ्रंट साइड हो हमने दो इंगे दिगकों फराब करने के बाद यहान से हमने इस तरफ से हाफ इंगे कपड़ा ंदर की तरफ करने है यहां से करीब हमारा डेड़ इंच तक फोल्डिंग होनी चाहिए यहां से कपड़े की यह देखे इस तरफ हमने यह डेड़ इंच तक हमने इसे फोल्ड त्यार करना है इसकी फोल्डिंग को दो इंच तक हमने फोल्ड किया था त wygląda है सारा हमने टेच कर लिया है कनारी की स्लै लिगा अब इसी तरफ इस फैपरी को दुबार अपने परती करते हैं और बछा रए cinco लें ये जार अए बुटा लिए और को डीगे डीशोलती कर लिक हैं और अपने कोट के साथ हमने इसे अटैच कर लेना हाफ इन तक अपने कपड़ा स्लाई में लेना है और इसे हमने आसास तक गुलाई में इस तरह से स्लाई लगा लेनी है अब हम इसकी साइड की स्लाइ लगा लेते हैं तो फ्रंट साइड से जो मैं स्लीव है वो साड़े चारी तक खुला रख रही हूँ आप अपने असाब से इसकी मेजर्मेंट ले सकती है इसके बाद सारी हमने ये उपर तक सारी साइड तक हमने स्टीचिंग करनी है और एक से डेड़ी इंच तक अपड़ा हमने स्लाइ में ले लेना है ये देखे हलकी सी मैं इसकी फिटिंग कर रही हूँ आप बिल्कुल स्ट्रेट मिनाना चाहें तो वो भी आप सीधी स्लाइ लगा लिजिएगा दोना तरफ से ऐसे आपने स्लाइ लगा लेनी है उसके बाद गेरे वाली साइट से भी आपने डेड़ इंच के करीब इस फैबरी को फॉल्ड करना है फॉल्ड करने के बाद इस तरफ आपने बरे बैर की स्लाइ लगा लेनी है ये यहां पर मैं तरपाई करने वाली हूँ गेरे पर अगर आप चाहें तो स्लाइ भी लगा सकती है लेकिन मैं यहां पर तरपाई करने वाली हूँ तो इसलिए मैं पहले बड़े टांके की स्लाइ लगा लूँगी उसके बाद हम तरपाई करने के बाद इस स्लाइ को कहूल देंगे और इसके बाद वीवर्ज हमारा कोट जो है वो बिलकुल रेडी है और इसकी फ्रंट वाली साइट पर हम इस तरह काज और बटन करवा लेंगे और बटन लगा लेंगे तो वीवर्ज आई होप आज की मेरी वीडियो आपके लिए काफी हलफुल रही होगी अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक और अपनी दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए और वीवर्ज अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें और विवर्ज अगर आप चाहें तो में इस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं मेरे इस्टाग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और विवर्ज अगर आप फर्स टाइम मेरी वीडियो देख रहे हैं तो मेरे चैनल को ज़रूर विजिट करिएगा आपको वहाँ पर भी और भी बहुत ही प्यारे प्यारे डिसाइन्स बहुत ही अच्छी अच्छी वीडियो मिल जाएंगी तो आज की वीडियो में इतना ही न